तो जय हिंद दोस्तों, आपके अपने चैनल SKM study पर एक बार फिर से स्वागत है। बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो के साथ आपके सामने हाजिर है। बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो आपके लिए होने वाली है। देखेंगे इस वीडियो में हम पढ़ने क्या वाले हैं, अच्छी तरीके से आपको हम समझाएंगे और बताने का प्रयास करेंगे। मेरे प्यारे बच्चों, अगर आप यूपी बोर्ड 2023 की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए यह वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है। और आप सभी लोग दिवाली मना चुके होंगे, तो आप सभी लोग को बस यही करना है कि अब अच्छी तरीके से अपनी पढ़ाई को भी कंटिन्यू करते रहना है, ठीक है। और दिवाली तो आ, मना चुके होंगे सभी लोग, ठीक है। तो इस तरीके के जो प्रश्न हैं आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण हो सकते हैं और आपको एग्जाम के लिए तो बहुत ही इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। तो मेरे प्यारे बच्चों, आपको क्या करना है, ज़्यादा चैनल को शेयर करना है, लाइक कमेंट सब्सक्राइब जरूर कर देना है, साथ ही साथ बेल आइकन जरूर दबा देना है। और इसकी Pdf भी आपको मिल जाएगी कहाँ, S K M study classes dot com website और S K M study Telegram channel पर, ठीक है। तो कक्षा बारह सब्जेक्ट रसायन विज्ञान की बात करेंगे, 2023 की अति महत्वपूर्ण प्रश्न की बात करेंगे, ठीक है। और यहाँ पर देखिए यूपी बोर्ड 2023 में 95% आपके प्रश्न यही आने वाले हैं और हम आपको अच्छी तरीके से बेहतरीन तरीके से बताने वाले हैं, ठीक। चलिए प्रश्न देखते हैं। पहला प्रश्न देखिए क्या है, निम्न में कौन फेहलिंग विलयन का अपचयन नहीं कर सकता है? ऐसा कौन सा है जो फेहलिंग विलयन का अपचयन नहीं कर सकता है? तो देखिए चार ऑप्शन आपको दिख रहे हैं, पहला फार्मिक अम्ल, दूसरा एसिटिक अम्ल, तीसरा फॉर्मेल्डिहाइड, चौथा क्या है एसिटल्डिहाइड। तो यहाँ पर अगर आंसर की बात करेंगे, आंसर क्या हो जाएगा हमारा, एसिटिक अम्ल हो जाएगा। क्या हो जाएगा, एसिटिक अम्ल हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। अगला क्वेश्चन हमारा क्या है, बहुत ही इंपॉर्टेंट ये भी है और आपके एग्जाम के लिए तो बहुत ही महत्वपूर्ण है। रोजेमुंड अपचयन द्वारा प्राप्त होता है। तो रोजेमुंड अपचयन द्वारा क्या प्राप्त होता है इसके बारे में चर्चा करने वाले हैं और बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो है आपके लिए, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए इसमें भी चार ऑप्शन आपको दिख रहे होंगे, एल्डिहाइड, ईथर, कार्बोक्सिलिक अम्ल और हाइड्रोजन। तो यहाँ पर अगर आंसर की बात करेंगे, आंसर क्या हो जाएगा हमारा, एल्डिहाइड हो जाएगा, ठीक है। तो ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, बहुत बार एग्जाम में आया हुआ प्रश्न है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। अगला क्वेश्चन क्या है, बहुत ही इंपॉर्टेंट ये भी है और आपके एग्जाम के लिए तो बहुत ही महत्वपूर्ण है। सबसे मीठी शर्करा कौन सी? शर्करा तो बहुत होती हैं, तो सबसे मीठी शर्करा हमारी कौन सी होती है उसके बारे में चर्चा करने वाले हैं, ठीक है। तो आप सभी लोग बस हमारे साथ चैनल पर बने रहिए, अच्छी तरीके से पढ़ाई करते रहिए, ठीक है। यहाँ पर देखिए चार ऑप्शन आपको दिख रहा होगा, ग्लूकोज, माल्टोज, फ्रक्टोज और सुक्रोज। तो यहाँ पे आंसर की बात करेंगे, आंसर क्या हो जाएगा हमारा, आंसर हो जाएगा सुक्रोज। सुक्रोज क्या होता है, सबसे मीठी शर्करा होती है। चलिए आगे आपको बताते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, लिपिड क्या है, इनके मुख्य कार्य क्या है? लिपिड क्या है, इनके मुख्य कार्य क्या है, इसके बारे में चर्चा करेंगे। तो ये वसा और तेल जो जंतुओं एवं वनस्पतियों से प्राप्त होते हैं, ये क्या होते हैं, वसा और तेल, ये क्या होते हैं, लिपिड क्या होते हैं, तरीके से समझेंगे तभी आपको समझ में आएगा, ठीक है। तो लिपिड क्या होता है, ये वसा और तेल जो वस्तुओं एवं वनस्पतियों से प्राप्त होते हैं, ये क्या होते हैं, वसा और तेल होते हैं।
और ये जंतुओं एवं वनस्पतियों से प्राप्त होते हैं, ठीक है। उन्हें लिपिड वर्ग के अंतर्गत रखा गया है, ठीक है। और लिपिड जल में अविलेय कार्बनिक पदार्थ हैं, जो है लिपिड जो है जल में क्या है, अविलेय कार्बनिक पदार्थ हैं, जो निम्न ध्रुवण के कार्बनिक विलायकों, जो निम्न ध्रुवण मतलब क्या होता है कि जो घूमने का काम कम करते हैं, यानी कि जो बहुत बहुत रेयर केस में घूमते हैं, जो ध्रुवण होते हैं एक तरीके से आप प्लस या माइनस बनाते हैं, तो जैसे ईथर क्लोरोफार्म में विलेय होते हैं। तो कुछ महत्वपूर्ण लिपिड इस प्रकार है, जैसे वसा और तेल, फास्फोलिपिड और स्टेरॉयड और तारपीन्स। ये हमारे क्या है, जो हैं ये हमारे क्या है, लिपिड हैं एक तरीके से, ठीक है। जो आप पानी पे डालते हैं तो पानी में देखेंगे तो आप वो ऊपर ही तैरते रहेंगे, ठीक है। तो लिपिड का कार्य क्या होता है उसके बारे में थोड़ा चर्चा कर लेते हैं। तो लिपिड का कार्य क्या होता है, कार्बोहाइड्रेट तथा प्रोटीन के अभाव में शरीर को ऊर्जा प्रदान करना। जो कार्बोहाइड्रेट एवं प्रोटीन के अभाव में क्या है, शरीर को क्या करते हैं, ऊर्जा प्रदान करते हैं। और देखिए तो देखिए इसका कार्य, अगला कार्य देखिए क्या है, शरीर के ताप को नियंत्रित करना। ये क्या करता है, शरीर के जो ताप है हमारा उसको नियंत्रित करने का कार्य करता है। उसके बाद देखिए स्टेरॉयड कोशिका झिल्ली के घटक हैं, जो स्टेरॉयड कोशिका हैं झिल्ली के क्या है हमारे घटक होते हैं। उसके बाद देखिए अगला क्या है कि ये हार्मोन्स विकास सहायता प्रदान करते हैं। क्या करते हैं, हार्मोन्स विकास सहायता प्रदान करते हैं। हार्मोन्स के विकास में एक तरीके से हार्मोन्स के विकास में, ठीक है, सहायता प्रदान करते हैं, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण ये भी है और इसको आपको करना है, ठीक है। तो प्रोटीन के मुख्य स्रोत क्या हैं, इनमें पाए जाने वाले विभिन्न तत्वों के नाम लिखित, नाम लिखिए, प्रोटीन का हमारे भोजन में क्या महत्व है। तो चलिए इस प्रश्न को थोड़ा सॉल्व करते हैं और आपको अच्छी तरीके से हम बताने का प्रयास करते हैं मेरे प्यारे बच्चों। तो चलिए देखिए क्या प्रोटीन का मुख्य स्रोत क्या है उसको लिखेंगे। उसके बाद इसमें पाए जाने वाले विभिन्न तत्वों के नाम लिखना है हमें। प्रोटीन का हमारे भोजन में क्या महत्व है इसको भी आपको लिखना है, ठीक है। अगर हम इसके मुख्य स्रोत की बात करें मेरे प्यारे बच्चों तो क्या हो जाएगा, देखिए दूध, अंडा, दालें, मछली, मांस इत्यादि ये हमारे क्या है, इसके मुख्य स्रोत हैं। और मुख्य तत्व की बात करें कार्बन, हाइड्रोजन, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन और सल्फर है। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक आपके लिए हो सकते हैं। महत्व देखिए, इसका महत्व क्या है, तो प्रोटीन हमारे शरीर की वृद्धि के लिए अत्यंत आवश्यक, जो प्रोटीन होता है वो हमारे शरीर के लिए क्या है, अत्यंत आवश्यक है। प्रोटीन हमारे शरीर में नए ऊतकों का निर्माण करने में सहायक है। जो नए ऊतक हमारे बनते हैं शरीर में वो उसके बनने में सहायक है तथा पुराने ऊतकों के टूट फूट को ठीक करती है। जैसे आपको कहीं चोट लग गई तो प्रोटीन हमारे क्या करते हैं, उसको टूट फूट को सही करने का कार्य करता है।
उसके बाद प्रोटीन हमारे शरीर को ऊर्जा भी प्रदान करती है। जो प्रोटीन होती है हमारे शरीर को ऊर्जा भी प्रदान करती है, परंतु यह कार्य कार्बोहाइड्रेट तथा वसा की अनुपस्थिति में होता है। जो कार्बोहाइड्रेट और वसा की अनुपस्थिति में क्या होता है, यह शरीर को क्या करती है, ऊर्जा प्रदान करती है। प्रोटीन संकीर्ण नाइट्रोजन युक्त यौगिक है। जो प्रोटीन होता है वो क्या होता है, संकीर्ण नाइट्रोजन युक्त यौगिक होता है। ये हमारे शरीर में पाए जाने वाले खून आदि का पीएच भी ठीक रखती है। क्या रखती है, पीएच भी। पीएच आप क्या कहते हैं, जैसे कि आपको क्षारीय है, अम्लीय है, उसका जो पीएच मान है उसको ठीक रखने में कार्य करता है। ठीक है, जब प्रोटीन हमारे शरीर में पहुंचता है, जो प्रोटीन होता है जब हमारे शरीर में पहुंचता है, तब एच सी एल अथवा पेप्सिन नामक एंजाइम द्वारा एमिनो अम्लों में जल अपघटित हो जाता है। तो जब प्रोटीन होता है हमारे शरीर में जब पहुंचता है, तब एच सी एल अथवा पेप्सिन नामक एंजाइम द्वारा एमिनो अम्लों में क्या होता है कि जल अपघटित हो जाता है। ये अम्ल रुधिर वाहिकाओं द्वारा रुधिर में अवशोषित हो जाते हैं। ये जो अम्ल होते हैं क्या होते हैं, रुधिर वाहिकाओं द्वारा क्या होते हैं, रुधिर में अवशोषित हो जाते हैं। ठीक है, तो ये रुधिर में क्या होते हैं, अवशोषित हो जाते हैं। और शरीर के प्रवाह के साथ, जो शरीर का प्रवाह है उसके साथ शरीर के विभिन्न अंगों में पहुंचते हैं। कहाँ पहुंचते हैं, शरीर के विभिन्न अंगों में पहुंचते हैं, जहां ये नई कोशिकाओं और ऊतकों का निर्माण करते हैं। क्या करते हैं, नई कोशिकाओं और ऊतकों का निर्माण करते हैं। और देखिए ध्यान से देखेंगे तभी आपको समझ में आएगा, सारी चीजों को इसमें डिस्कस करने वाले हैं। और देखिए इस कार्य के अतिरिक्त अतिरिक्त देखिए प्रोटीन और क्या कार्य करता है, तो प्रोटीन विभिन्न एंजाइम संश्लेषित करते हैं। जो बहुत सारे हमारे एंजाइम होते हैं शरीर में, उसको क्या करते हैं। और देखिए उसके साथ साथ क्या करता है ये, और शरीर के संक्रमण से भी बचा। संक्रमण का मतलब जैसे बहुत से ऐसे हमारे जीवाणु होते हैं जो शरीर में घुसने का कार्य करते हैं, हमें बीमार करने का कार्य करते हैं, तो उससे भी हमारे प्रोटीन जो है शरीर की रक्षा करता है। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण थे स्रोत इसके, और इसका महत्व क्या है शरीर में, सारी चीज़ों को आपने पढ़ा। चलिए आगे आपको बताते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, बहुत ही महत्वपूर्ण ये भी है, हैलोफॉर्म अभिक्रिया क्या है। जो हैलोफॉर्म अभिक्रिया होती है वह क्या होती है, आखिर में उसके बारे में चर्चा करेंगे। तो ethyl alcohol, acetic aldehyde, acetaldehyde यानी कि ethyl alcohol C two H five O H, acetaldehyde यानी कि C C C H two C H O, ठीक है, और एसीटोन तथा जिसमें ओन एवं ऑल लगा हो वे सभी यौगिक हैलोफॉर्म अभिक्रिया देते हैं। उपरोक्त यौगिकों में से किसी भी एक यौगिक को हैलोजन तथा NaOH के साथ गर्म करने पर हैलोफॉर्म बनता है। क्या बनता है, हैलोफॉर्म बनता है। जैसे कि आपको एग्जाम्पल जरिए हम समझाना चाहेंगे, एग्जाम्पल जरिए आप देख रहे हैं C two H five O H plus four H four C L two plus six N A O H, ठीक है। तो ये क्लोरोफार्म होता है। क्लोरोफार्म जब विक्रिया करता है, इसे क्रिया करता है तो क्या बनाता है हमारा C H C L three बनाता है plus five N A C L, और यहाँ पर H C double O N A plus five H two O बनाता है।
तो ये अभिक्रिया आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण हो सकती है और आपके एग्जाम में बहुत बार आई हुई अभिक्रियाएं हैं और इन अभिक्रियाओं को अच्छी तरीके से पढ़ते रहिए। चलिए जो आपकी समीकरण दिया है उसको संतुलित थोड़ा कर लेते हैं। देखिए यहाँ पर पहले हम देखिए संतुलित करने का तरीका हमको बताएं। कोई भी अगर अभिक्रिया जैसे आपको याद करनी है तो उसको आपको याद कर लेना है, उसके बाद उसी के आधार पर आधार पर आपको संतुलित कर लेना है। जैसे इसमें देखिए दो कार्बन, ठीक है, दो कार्बन यहाँ पर है तो उस तरफ भी आपको दो कार्बन ही मिलेंगे। जैसे एक कार्बन यहाँ मिल रहा है आपको, एक कार्बन आपको यहाँ मिल रहा है, दो कार्बन आपको मिल गए। उसके बाद हाइड्रोजन की बात करेंगे, देखिए पांच हाइड्रोजन यहाँ पर और छह हाइड्रोजन यहाँ पे, छह पांच ग्यारह हाइड्रोजन आपको इधर में मिलने वाले हैं। तो एक यहाँ पर दो, दो और दस, दो बारह, बारह हाइड्रोजन आपको इधर मिलने वाले हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आपको, हाँ बारह इसमें भी होंगे। देखिए छः यहाँ पर, पाँच यहाँ पर, छः पाँच ग्यारह और एक यहाँ बारह, बारह हाइड्रोजन दोनों तरफ आपको बराबर मिलेंगे। उसके बाद देखिए क्लोरीन की बात करें, चार क्लोरीन आपको इधर मिलेंगे, तो यहाँ पे तीन क्लोरीन, एक यहाँ पे चार क्लोरीन आपको इधर भी मिलने वाले हैं। तो इस तरीके से आप अभिक्रिया को संतुलित कर सकते हैं। देखिए सोडियम की बात करेंगे, देखिए सिक्स एन ए यहाँ पर भी है, यानी कि छह सोडियम है, एक सोडियम यहाँ पर आपको दिखेगा, पांच यहाँ, पांच एक छह आपको दिख जाएंगे। चलिए अगले देखेंगे अभिक्रिया कौन सी हमारी। अगली अभिक्रिया हमारी है कैनिजारो अभिक्रिया, ठीक है। तो कैनिजारो अभिक्रिया क्या होती है, जब उन एल्डिहाइड के दो अणुओं को, कैसे, जब उन एल्डिहाइड के दो अणुओं को जिनमें अल्फा हाइड्रोजन परमाणु नहीं होते हैं, कास्टिक क्षारों के सांद्र विलयनों के साथ क्रिया कराने पर एल्डिहाइड का एक अणु एल्कोहलों को अपचयित तथा दूसरा अणु अम्ल में ऑक्सीकृत हो जाता है, तो यह अभिक्रिया कैनिजारो अभिक्रिया कहलाती है। कहने का मतलब जब हम एल्डिहाइड के दो अणुओं को जिनमें अल्फा हाइड्रोजन परमाणु नहीं होते हैं, कास्टिक क्षारों के साथ सांद्र विलयनों के साथ क्रिया कराने पर एल्डिहाइड का एक अणु एल्कोहलों में अपचयित तथा दूसरा अणु अम्ल में ऑक्सीकृत हो जाता है, तो यह अभिक्रिया कैनिजारो अभिक्रिया कहलाती है, ठीक है। चलिए यहाँ पर देखिए आपको क्या हो जाएगा, यानी कि two H C H O plus N A O H, ये फार्मेल्डिहाइड है, फार्मेल्डिहाइड क्रिया करके क्या बनाएगा, C S three O H methyl alcohol और H C double O N A, जिसे आप क्या कहते हैं, सोडियम फार्मेट कहते हैं, ठीक है। और देखेंगे यहाँ पे two H C H O plus K O H, पुनः क्रिया करके क्या बनाएगा हमारा C S three O H plus H C double O K, जिसे आप क्या कहते हैं, पोटेशियम फार्मेट कहते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। बी नंबर में देखिए क्या है, two six H five C H O plus N A O H, ये हमारा क्या है, बेंजल्डिहाइड है। अब इसको क्रिया कराएंगे तो क्या बनेगा हमारा C six H five C H two O H, जिसे आप क्या कहते हैं, बेंजिल अल्कोहल कहते हैं। और क्या बनाएगा हमारा C six H five C double O N A sodium benzoate बनाएगा, ठीक है। और यह देखिए क्या बनाएगा, two six H five C H O plus two K O H से क्रिया करे क्या बनाएगा, C six H five C H two O H, ठीक है, और C six H five C double O K potassium benzoate बनाएगा, ठीक है। अब देखेंगे यहाँ पे लैंथेनॉइड तत्वों के दो उदाहरण दीजिए आपको, इनमें से दो मुख्य उपयोग भी लिखिए। जैसे पहला हमारा क्या है, सीरियम, दूसरा यूरोपियम। तो मेरे प्यारे बच्चों अगर आपको वीडियो पसंद आती है आप चैनल को लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब जरूर कर सकते हैं। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक।